और अक्षा में की शुरुवात करेंगे एक बड़ी खबर के साथ टीचर को टॉर्चर करने वाले छात्रों पर नकेल कसी गई है पुलिस ने दो आरोपी छात्रों को पूर्स्ताच के लिए बुलाया है टीचर ने चार चात्रों के खिलाफ फायार भी दर्ज करवाई थी दरसल मेरट के किठोर थाना इलाके के एक इंटर कॉलिज का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में तीन से चार लड़के अपनी ही टीचर पर पबतिया कस्ते और अश्टली शब्दों का स्तंबाल करते हुए कैमरे में कैद हुए जिसके बार टीचर ने चार चात्रों के खिलाफ फायार दर्ज करवाई थी अब पुलिस ने दो चात्रों को पकड़ा है पूश्टाच उनसे की जा रही है और चात्रों पर नकेल कसने की भी पुलिस ने पूरी तयारी कर लिए एक वीडियो सामने आया था और उस वीडियो में देखा और सुना जा सकता था कि कैसे ये चात्र अपने स्कूल की टीचर पर ही पबतिया कसते थे अपने से तर्दकाल उसी तारी को पच्छेस ग्यारा को ही सुसंगर दाराओं में अगे की जाता है महिला की F.I.R. पे चार लोग नावजद थी, उन से मुझतर्श कराता चारता चारता है। ये पूरा मामला क्या है, वीडियो क्या वाइरल हुआ, वो आपको इस रिपोर्ट के सरियम समझाते हैं। जो सिक्षक जिंदगी में कुछ बनने, नाम कमाने, आगे बढ़ने का रास्ता दिखाता है, पाठ पढ़ाता है। जो टीचर बच्चों को जीवन में कुछ बढ़ा करने का रास्ता बताता है उसी के साथ शात्रों ने स्कूल में और क्लास में पढ़ाई के दौरान छेड़ चाड और अशलील कमेंट किये हैं टीचर के साथ छेड़ चाड़ और अश्टील कमेंट करने की एखटना मेरट के स्कूल में होई है पीडिता स्कूल में टीचर है छेड़ चाड़ करने वाले आरोपी उसी के क्लास के चात्र है यह वही छात्र हैं जिन्हें वो रोज नैतिक्ता का पार्ट पढ़ाया करती है मेरट में वाइरल हो रहे हैं इस वीडियो में साफ देखा और सुना जा सकता है कि क्लास के बाहर का ग्राउंड हो या फिर क्लास के भीतर हो चात्र अपनी ही टीचर को खुले आम प्रपोस करते हैं छेड चाड और अश्लील कमेंट करते हैं पहले तो पीडिक टीचर ने चात्रों को ना समझ समझ कर मामले को इगनौर कर दिया लगिन आरूपी चात्रों ने खटना का वीडियो वाइरल कर दिया अब परिशान टीचर डिप्रेशन में है और आरोपियों के खिलाफ एफाई आर दर्च करा दी है टीचर की एफाई आर की मुताबिक आरोपी छातर पिछले काफी समय से लगातार छिड़ते हैं कभी अशनील कमेंट करते हैं अब उन्हें च्छाड का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया है पिडिता की शिकायत पर पुलिस में आरोपियों पर एफाई आर दर्च कर ली है सोशल मीडिया के मादेम से एक वीडियो हमाई संग्यान में आया था जिसमें जो संबंधित महिला है उससे तदकाल मुलाकात की गए और दिनांग पच्छिस ग्यारा को इसमें सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्च किया गया है और आगे की विदिक कारवाई की जा रही है मामला मेरट के थाना किठोर शेत्र के राम मनुहर लोहिया इंटर कॉलेज का है आरोपी स्कूल में पढ़ने वाले बारवी काक्षा के तीन छात्र हैं जो वीडियो में अपने ही क्लास में पढ़ाने वाली टीचर से खुले आम छेड़ जाड़ करते नजर आते हैं थाना किठोर में खासकर ये बुला गया है कि स्कूलों की छुटी के टाइम पे और जब स्कूल में बच्चे आते हैं सुबह के टाइम पे ड्यूटी लगाई जाए ताकि जब महिलाएं या बच्चियां बाहर निकलती हैं तो ऐसे लड़के उन्हें परिशान ना करें और एक जो जितने भी स्कूल हैं उनके प्रिंसिपल्स के साथ एक बैठक भी की जा रही है कि स्कूलों में एक तो मुबाइल फोन्स एलाउड ना हो और इस तरह के जो भी हो रहा है ये इस पे भी प्रतिबंद लगे और लड़कों को खासकर एक सेंसिटाइजेशन प्रोग और अपना और अपने परिवार का भाविश्य गढ़ेंगे ये समझा जा सकता है तिलहाल इस तुरह की घटनाएं दोबारा नहों पुलिस प्रिशासन स्कूल कॉलेज के बाहर अतुरिक्त पुलिस बल तैनात करने के साथ साथ कॉलेज में जाकर बच्चों की काउंसिलिंग करने की भी तैयारी कर रहा है सनुझ शर्मा एबीपी गंगा मेरट एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी